Simanchal गढ़ रहा है, अपने Simanchal में काफ़ी हद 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 तक आपने काम किया, लेकिन एक एक हैदराबाद से
नहीं नहीं, कहा है Simanchal गढ़ रहा है भैया? नहीं, क्यों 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 Simanchal क्यों बात आप करते हैं? क्या बात आप करते रहते हैं? आपको जो मन में आता है सो बोलते हैं आप लोग। Simanchal का गढ़ करने का क्या मतलब है? गैंग वार होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि इसमें नीतीश कुमार जी दोषी हैं, लेकिन सिस्टम के मुखिया हैं वो।
जी।
विकास से सदन में गाली गलौज होगा, कोई बोलता है बेटा किसका है, बेटा है कि नहीं है।
जी। सर, चूंकि bihar की राजनीति जो है वर्तमान में, वहाँ पे जो नीतीश कुमार के विरोधी थे उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान, वो सब धीरे धीरे सॉफ्ट कॉर्नर अपना रहे हैं। चूंकि आप भी चुनाव से पहले नीतीश पर लगातार हमलावर थे, आपको लगता है?
नहीं, मैं नीतीश जी पर हमलावर कभी नहीं था। मैं गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के तरीके पर आज भी लगातार मर्डर हो रहे हैं।
जी। जी।
नीतीश कुमार जी को इस गंभीरता को समझना होगा। गैंग वार होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि इसमें नीतीश कुमार जी दोषी हैं, लेकिन सिस्टम के मुखिया हैं वो।
जी।
और ये भी मैं नहीं कहूँगा सिस्टम क्या करे। जनता जब गैंगर्स, गैंगस्टर को चुनाव में जिताएंगे, माफियाओं को, अपने जाति के अपराधी को, बलात्कारियों को चुनाव में जिताएंगे, तो आप उससे क्या उम्मीद कीजिएगा?
जी।
और दल ऐसे लोगों को टिकट देती है और जनता ऐसे लोगों को जिताती है। तो गैंग वार भी होंगे, मर्डर भी होंगे।
चूँकि अभी हाल में ही देखा है कि जो वीआईपी के एक कार्यकर्ता हैं उनको एक सांसद ने धक्का मुक्की की, थप्पड़ मारा।
फिर वही बात, क्या किसका नाम लेते हैं आप, क्या क्या बात आप करते रहे, मुझे समझ में नहीं आता है कि आप क्या किस बात को लेकर के बोलते हैं। मैं कह रहा हूँ कि गैंग वार की बात मैं बता रहा हूँ, वहाँ मर्यादाओं की बात मत कीजिए, राजनीति सुचित्रता की बात मत करिए।
जी।
वहाँ की राजनीति एग्रेशन में होती है।
जी।
आप जितना सबसे पहले मा, माफिया और अपराधी लोग ही चुनाव जीत गए थे, नंबर वन में जीतने में वही लोग थे। आपको आश्चर्य होगा।
जी।
आप इसीलिए आप bihar से बहुत उम्मीद नहीं कर सकते हैं।
तो आप
bihar की जनता को विकास से सदन में गाली गलौज होगा, कोई बोलता है बेटा किसका है, बेटा है कि नहीं है, कोई कुछ बोलता है, लगातार आरोप।
जी।
अब ऐसे माहौल में bihar के डेवलपमेंट, अभी चुनाव के बाद 25 दिनों में लगभग सत्तर अस्सी मर्डर, मर्डर हो चुके हैं, लगातार हम घटना पर घटना घटित हो रही है।
जी, लगातार। जी।
तो इससे जनता को, bihar की जनता को क्या लेना देना, कौन मर रहा है, कौन हर रहा है, किसकी बेटी उठ रही है, किसकी बच्ची का बलात्कार होगा, कौन बच्ची घर से नहीं निकलेगी, घर में कैद रहेगी, वो उनकी चीज़ें हैं, घर में कैद रहेगा, वो आप छोड़ दीजिए।
क्योंकि आपका Simanchal गढ़ रहा है, अपने Simanchal में काफ़ी हद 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 तक आपने काम किया, लेकिन एक एक हैदराबाद से
नहीं नहीं, कहा है Simanchal गढ़ रहा है भैया? नहीं, क्यों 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 Simanchal क्यों बात आप करते हैं? क्या बात आप करते रहते हैं? आपको जो मन में आता है सो बोलते हैं आप लोग। Simanchal का गढ़ करने का क्या मतलब है? देश की राजनीति हम करते हैं, सांसद हैं, दिल्ली में चुनाव लड़े, bihar में एक सौ बावन तिरपन जगहों पर चुनाव लड़े, सीमांचल फल्ला हैदराबाद में क्या, वो तो चौबीस जगह पर पच्चीस जगह पर चुनाव लड़े, एक हज़ार दो सौ दो हज़ार वोट सभी जगह पाए हैं।
जी। जी। जी।
पाँच ठो सीट वहाँ जीते हैं जहाँ पर किशनगंज में सेंटिमेंटल कुछ इशू बन गया था जिसके चलते वो जीते। जहाँ किशनगंज में बाय इलेक्शन लड़े वहाँ वो नहीं जीते।
जी।
कांग्रेस और आरजेडी को यदि मैं जीतने वाला सीट को छोड़ दूँ तो एक भी सीट वोट के चलते तो कांग्रेस और आरजेडी हारी नहीं है। मात्र आठ सौ नौ सौ वोट मिले हैं उनको।
नहीं, भविष्य में चूंकि आप देखा जाए तो 2024 2025 के चुनाव में आप किन एजेंडों के साथ जनता के बीच जाएंगे?
भैया ये जनता, ये तो भैया एजेंडा तो कंप्लीट है। bihar का निर्माण, bihar का डेवलपमेंट, bihar का रोजगार, प्रवासी मजदूर,
जी।
bihar की फैक्ट्री, bihar का बार, bihar का टाल, bihar के दियरा, bihar bihar के एजुकेशन और हेल्थ।
सदन में आ, जी।
आप इसके अलावे bihar में क्या करना चाहेंगे आप? bihar की जो इकोनॉमी स्थिति है आप उस पर चर्चा करेंगे ना। bihar का जो एजुकेशन है, bihar का जो पीस एंड प्रोस्पेक्ट है, bihar को एक दुनिया बनाने का निर्माण करिए ना, एक बेहतर bihar बनाइए ना। आप उसकी बात ही नहीं करते हैं। bihar में लोग, बच्चियां कैसे अपने परिवार के साथ घूमे, कैसे मॉल खुले, कैसे डिज्नीलैंड खुले, कैसे वाटर पार्क खुले, कैसे आज़ादी हो, कैसे फ्रीडम के साथ हम जिएं, कैसे व्यापार अच्छा हो, कैसे इकोनॉमी ग्रोथ करे, वहाँ के फार्मर्स के हालात कैसे अच्छे हों, हमें एमएसपी कैसे मिलेगा, अठारह सौ उन्नीस सौ रुपया हमारे एमएसपी कैसे होगा, कोऑपरेटिव सिस्टम को हम वहाँ लागू करेंगे, हमारी सरकार आएगी तो।
जी। जी।
हम पहले जो बोले थे सीसीटीवी कैमरा थाना, और आज सुप्रीम कोर्ट उस बात को बोल दिए कि सभी थाना में सीसीटीवी कैमरा लगाओ।
जी।
हम ये बात पहले बोलते थे कि सीबीआई।
चूंकि तेजस्वी यादव का जो बयान था उस पर लगातार बयानबाजी होती रही, उपेंद्र कुशवाहा जी का भी बयान आया, आपको क्या लगता है कि उनके द्वारा दिया गया बयान?
देखिए, व्यक्तिगत हमले और निजी चीज़ों में बोलना, चाहे जो पार्टी के लोग हों, वो सही नहीं है।
एक एक
आज हालात हैं कि आप बात करिए नियोजित की, बात करिए रोजगार की, बात करिए उन्नीस लाख रोजगार की, बात करिए जो आप वादे करते हैं उसकी बात करिए।
जी। जी।
आपको बात अभी करनी चाहिए कि bihar का फार्मर्स की जो मक्का की एमएसपी है, जो गेहूं बिकता है, वहाँ सुन पर बिकता है।